नमस्कार दोस्तो आप सभी का मेरे यूट्यूब चानल में हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक खास जानकारी आज हमारी खास वीडियो है हरी मिर्च से जुड़ी कुछ नोखी बातों के बारे में तो दोस्तो चलिए जानते हैं बोजन में तीखापन लाने के लिए हरी मिर्च का इस्तेमाल भारती रसोई में सदियों से हो रहा है क्योंकि यह लाल मिर्च से ज़्यादा फाइदेमन होती है हलाकि बहुत से लोग इसके तीखेपन की वज़े से इसे खाना पसंद नहीं करते लेकिन आपको बता दें कि इसमें ऐसे बहुत से गुण पाए जाते हैं जो डायबिटी से लेकर वज़न को कंट्रोल करने में फाइदिन मन होते हैं तो दोस्तो आज हम आपको इसके गुणों और फाइदों के बारे में बताते हैं हरी मिर्च में कई तरह के पोशक्तत जैसे विटमिन A, B6, C, Iron, Copper, Potassium, Protein और Carbohydrate से भरपूर होती है यही नहीं इसमें बीटा कारोटेन, क्रिप्टोस्थिन, लुटेन, जॉक्स्थिन आदी स्वास्ते वर्दक चीजे मुझूद है जो लोग डाइबेटीज के शिकार हैं, उन्हें हरी मिर्च के पानी का सेवन करना है रात को एक गिलास पानी में दो हरी मिर्च बीच में से काट कर भिगो दे और सुबा ब्रश करने से पहले इस पानी का सेवन करे इससे बलड शुगर लेवल कंट्रोल में रहेगा वजन घटाने में हरी मिर्च आपके लिए फाइदेमन हो सकती हैं क्योंकि हरी मिर्च में कैलरी बिल्कुल नहीं होती इसके परियोग से आप पोशक तत्व को तो ग्रहन कर लेंगे लेकिन शरीर्द को कैलरी नहीं मिलती इसमें विटमिन C भरपूर मातरा में होता है जो रोगों को लड़ने की शमता को बढ़ाता है यानि की प्रतिरोधक शमता को मजबूत करता है हरी मिर्च खाने के बाद आपकी बंदनाग का खुल जाना भी इसी का एक उधारण है नमबर 4, कैंसर सेल्स को रोके कैंसर से लड़ने और शरीर को सुरक्षित रखने के लिए हरी मिर्च फायदे मन्द है इस पे भरपूर मातरा में एंटी ऑक्सिडेट होते हैं जो शरीर की आंतरिक सफाई के साथ साथ फ्री रेडिकल से बचा कर कैंसर के खत्रे को कम करती है इसके सेवन से फेफडों के कैंसर का खत्रा भी कम होता है जो लोग स्केमिंग करते हैं उन्हें हरी मिर्च जिरूर खानी चाहिए नमबर 5, तवच्छा निकारे हरी मिर्च में बहुत सारे विटमिंस पाए जाते हैं जो स्किन के लिए काफी फाइदिमंद होते हैं अगर आप हरी मिर्च खाते हैं तो आपकी तवचा में भी निकार राता है नमबर 6, साइनस करे दूर हरी, ताजी मिर्च का एक चमच, रस, शहद में मिलाकर खाली पेट खाने से दमा के रोगी को राहत मिलती है इसका परयोग 10 दिनों तक करने से लाब होगा वहीं हरी मिर्च खाने से गर्मी निकलती है दो परभाविक दर्द निवारक का काम करती है इसमें कैपेसिन मुझूद होता है जो नाक में रक्त परवा को असान बनाता है इससे सर्दी और साइनस की समस्या में राहत मिलती है बसेवन मूड बूस्टर हरी मिर्च मूड बूस्टर का वी काम करती है यह मस्तेक्ष में एंडोफरिंड का संचार करती है जिससे हमारा मूड काफी हद तक खुश नुमा रहता है यह खाने को जल्दी पचा देती है साथ ही शरीर के पाचन तंतर में भी सुधार करती है इसमें भरपूर मातरा में फाइबर पाया जाता है इसलिए यह कप्स को भी दूर करती है नमबर एट इनफेक्शन से बचाए हरी मिर्च में अंटी बेक्टीरियल गुन पाय जाते हैं जो की संक्रमन को दूर रखते हैं इसलिए हरी मिर्च को खाने से आपको स्किन इनफेक्शन नहीं होगा नमबर नाइन आइरन बढ़ाए महिलाओं के शरीर में आइरन की कमी होती है ऐसे में आइरन को बढ़ाने के लिए हरी मिर्च का सेवन करना चाहिए तो दोस्तों ये थी हमारी आज की खास वीडियो मैं उमीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो आप इसे अपनी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी के बारे में जूर बताएं और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलिए तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ तिल देन टेक केर और थेंक्स फर वाचिंग